Hello dear student, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं DRx Devesh Pal और आज की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक पे हम लोग बात करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं आपको कि हम लोग जो प्लांट सॉरी हम लोग जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उसका नाम है mineral nutrition, ठीक है, खनिज पोषक, ठीक है, या खनिज पोषण देख रहे हैं हम लोग। तो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं, बहुत सारे टॉपिक के बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं। तो अगर आप नए हों, पिछली क्लास आपने नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हो, और जो लोग पुराने हैं, रेगुलर क्लास अटेंड कर रहे हैं, तो उन्हें पता होगा कि पिछली क्लास में हम लोगों ने क्या देखा था। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अनिवार्य तत्वों की अपर्याप्तता के लक्षण, कि जो अनिवार्य तत्व है अगर उसकी अपर्याप्तता हो जाए तो क्या लक्षण हमें दिखाई देंगे। तो क्या हो जाएगा, पहला तो बता दिया है आकारिकी में बदलाव हो जाएगा, जो आकार होना चाहिए प्लांट का वो नहीं होगा, वो चेंज हो जाएगा। चलो तो हम लोग देखते हैं क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन यानी क्रांतिक सांद्रता। या क्रांतिक सांद्रता का मतलब क्या है, अनिवार्य तत्वों की वह सांद्रता जिसमें कम, जिसमें कमी, जिससे कम होने पर पादपों की वृद्धि अवरुद्ध हो जाएंगी। देखो मैं बात करूँ सी ओ टू की, बोल दिया कि सी ओ टू पच्चीस चाहिए तो पच्चीस चाहिए ही चाहिए। अगर इससे कम हो गए तो क्या होगा, पादप की जो वृद्धि है वो अवरुद्ध हो जाएंगी, यानी कि रुक जाएंगी। क्लियर है। तो यहाँ पे क्रांतिक सांद्रता का मतलब क्या, एक लिमिट कि पच्चीस है तो चाहिए ही चाहिए, ये एक लिमिट है कि इतना तो चाहिए ही। क्लियर है। चलो तो हम लोग बात करते हैं, अगर इससे आ, कमी आ, हो गई तो इससे कमी बनी पादप की मृत्यु, मतलब इससे कमी आ, इससे कम कमी बनी तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि पादप की क्या हो जाएंगी, मृत्यु हो जाएंगी। ठीक है। चलो तो यहाँ पे ये तो पहले भी बता चुका हूँ मैं आपको कि ये ओल्ड लीफ है, पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं, तो जो लोग पुराने स्टूडेंट है, मतलब जो रेगुलर क्लास अटेंड कर रहे हैं उन्हें पता होगा कि क्या होता है। देखो ये ओल्ड लीफ है यानी जीर्माण पत्ती, बुढ़ापे वाली पत्ती, ये है यंग लीफ। ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि ये क्या करती है, यहाँ पे नाइट्रोजन, पोटेशियम और मैग्नीशियम ये गतिशील है। ठीक है। तो इनके अपर्याप्तता की बात करते हैं तो इस सर्वप्रथम इसमें जो है अपर्याप्तता देखी गई थी। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, ये अब जैसे अपर्याप्तता आएंगी तो ये पत्ती अपनी जो न्यूट्रिशन है वो किसको दे देंगी, यंग पत्तियों को दे देंगी। क्लियर है। और यहाँ पे ये याद रखना है, जैसे जैसी कमी आएंगी तो होगा क्या कि ये जो जीर्माण पत्ती है ये अपने न्यूट्रिशन किसको दे देंगी, यंग लीफ को, क्योंकि ये कैसे, ये गतिशील है। लेकिन जो कैल्शियम है मैंने पहले ही बता दिया था ये अगतिशील है। क्लियर है। ये किसी और को नहीं दे सकती है पत्ती, क्योंकि ये जा ही नहीं सकता। क्लियर है। ये अगतिशील है और इसकी अपर्याप्तता जो है हमको यंग लीफ में भी देखने को मिलती है और जीर्माण पत्ती में भी देखने को मिलती है। टोटल मिला के ये बताने की कोशिश की, जैसे ये अगतिशील है तो इसकी भी कमी हो सकती है अपर्याप्तता, और ये सारी चीज़ें गतिशील है तो इसकी भी जो है अपर्याप्तता देखने को मिल सकती है। क्लियर है? अब क्या होगा उसकी वजह से वो नहीं बताया गया तो हम लोग नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ यह है कि अपर्याप्तता हो सकती है। तो खनिज पोषक की बात करें तो इसकी जो ये आवश्यक है कृषि में आवश्यक है, और उद्यान विज्ञान। कृषि तो आप समझते ही हो किसानी, और यहाँ पे उद्यान विज्ञान यानी उद्यान का मतलब एक एक प्रॉपर स्टडी करने के लिए जो है खेती करना, तो उद्यान विज्ञान, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं तो यहाँ पे अपर्याप्तता के लक्षण देखते हैं। क्लो देखो अब ये याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी तक के जितने भी न्यूट्रिशन पढ़े तो उसमें बहुत सारी चीज़ें देखी हम लोगों ने, ये हो जाता है वो हो जाता है, नाइट्रोजन की कमी से, ऑक्सीजन की कमी से, ये बहुत सारी चीज़ें देखी कि आयरन वगैरह बहुत सारी चीज़ें। लेकिन अगर उतना याद ना रहे, ठीक है, तो NCERT ने क्या किया है, जो ये आप लोगों को करना चाहिए, ठीक है, NCERT माता ने क्या किया कि आपको ये कॉमन दे दिया, ठीक है, कि इतने न्यूट्रिशन की वजह से ये होता है, इतने की वजह से ये होता है, तो ये आपके लिए बड़ा ईजी हो गया, तो इसको नहीं भूलना है। क्लियर है? चलो तो ये देखते हैं अपर्याप्तता से क्या क्या हो जाएगा। क्लोरोसिस हो जाएंगे यानी पीलापन आना, नेक्रोसिस हो जाएंगे यानी ऊतक का क्षय हो जाएगा, अवरुद्ध हो जाएंगी पादप वृद्धि यानी जो प्लांट की जो ग्रोथ है वो रुक जाएंगी, अपरिपक्व पत्तियों व कलिकाओं का झड़ना ये हो जाएगा, और कोशिका विभाजन का रुकना। क्लियर है? चलो तो मेन मेन जो है वो देखते हैं। देखो नेक्रोसिस की बात करते हैं तो आपको ये याद रखना है, ये इतने जो न्यूट्रिशन है इसकी वजह से ये नेक्रोसिस सॉरी क्लोरोसिस होगा। अब कैसे याद रखोगे, इसकी कोई ट्रिक बना लेना, जैसे कि ना नाका नाका में से एमजी यानी कि मनोज मनोज गिरधारी लाल, मनोज गिरधारी लाल शर्माते हुए शर्माते हुए हाथों में लोहा लेते हुए मन में जतन करते हुए जतन करते हुए माला को जपते हुए बाहर निकल गए। ठीक है, तो ऐसे ट्रिक बना सकते हो आप। और ये जो है मतलब ये सी को इधर कर देंगे तो ये हो जाएगा काकू, काकू, ठीक है, महाराष्ट्र में जो है चाची को काकू कहते हैं, तो काकू, काकू एम जी, काकू मटर की सब्जी को के कड़ी के साथ खा रही थी, ऐसा कुछ भी बना सकते हो आप। तो ये याद रखना, क्लोरोसिस इतने न्यूट्रिशन की वजह से हो सकती है, नेक्रोसिस जो है इतने न्यूट्रिशन की वजह से, और कोशिका विभाजन का रुकना किसकी वजह से, नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर, मॉलिब्डेनम, इतनी जो न्यूट्रिशन है इसकी वजह से जो है कोशिका विभाजन, मतलब इसमें कमी आई, इतने न्यूट्रिशन की कमी आई तो कोशिका विभाजन नहीं होगा, कोशिका विभाजन रुक जाएगा। पुष्पन में देरी, तो यहाँ पे नाइट्रोजन, सल्फर और यहाँ पे मोलिब्डेनम। तो इतने जो यहाँ पे न्यूट्रिशन है या खनिज पोषक पदार्थ हैं, अगर इसमें कमी आएंगी तो पुष्प में जो है देरी होंगी। क्लियर है? चल तो ये ये याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूरे चैप्टर का सार आपको यहाँ पे दे दिया है। तो ये ये मात्र चार चीज़ तो आपको याद रख लेनी कि किसकी वजह से क्या होता है। चलो इसके बाद बात करते हैं, चलो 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 आगे चले। सूक्ष्म पोषकों की आवश्यकता यानी टॉक्सिसिटी ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, ठीक है। तो ये क्या होता है, सूक्ष्म पोषकों की यानी टॉक्सिसिटी, ये जहर के रूप में काम करेंगे। कैसे, देखो इनका एक अमाउंट है, अगर इनका अमाउंट जो है कम हो गया, ठीक है, सूक्ष्म पोषकों का अमाउंट कम हो गया तो अपर्याप्तता के लक्षण दिखाई देंगे। लेकिन अगर हद से ज़्यादा हो गया, ठीक है, तो ये टॉक्सिसिटी यानी जहर के रूप में काम करेंगे। इसलिए बोला जाता है कोई भी चीज़ जब हद से ज़्यादा यूज़फुल होती है तो वो जहर के रूप में काम आ जाती है। जैसे दारू, दारू यानी कि अल्कोहल, आपने बेवड़ों को देखा होगा, लेकिन ये दारू जो है पहले आयुर्वेद में दवाई के रूप में यूज़ की जाती थी, इसलिए आप उनको बोलते भी देखोगे, आप किसी बेवड़ों को बोलेंगे क्यों दारू पीते हो, तो बोले नहीं नहीं ये दारू थोड़ी है, ये तो हमारी दवाई है, ये जब तक के अंदर जाती नहीं हमारे हाथ पर काम चलते नहीं, ये हाथ पर काम ही नहीं करते हैं, तो ये जो है दवाई के रूप में काम करते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये दारू को थोड़ी मात्रा में लो तो रियल वो सही बोल रहे हैं कि दारू के रूप में काम करती हैं, ठीक है, लेकिन इसको जब हद से ज़्यादा पी जाती है तो ये दारू के रूप में वो परिवर्तित हो जाती है, मतलब लोग बेवड़े हो जाते हैं। जो खांसी की टेबलेट, सॉरी टेबलेट नहीं, सिरप पीते हो ना, उसमें भी दारू होती है, इसलिए आपको जो है हमेशा सिरप पीने के बाद नींद आएगी, कभी महसूस करना आप, या किसी बच्चे को दोगे ना तो वो सोते ही रहेगा फिर। तो ये याद रखना, हद से ज़्यादा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये दारू के रूप में काम करेगा। ऊतकों के शुष्क भार में दस परसेंट की कमी ये क्रांतिक सांद्रता के विभिन्न तत्व में भिन्न हो सकता है। देखो ऊतकों के शुष्क भार में दस परसेंट की अगर कमी आएगी तो हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पे कमी आ गई है, ठीक है, और टॉक्सिसिटी यानी कि ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। चलो इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे एक तत्व की अधिकता दूसरे तत्व के अधिग्रहण को जो है अवरुद्ध कर देंगी, ठीक है, एक तत्व की अधिकता दूसरे तत्व के अधिग्रहण को अवरुद्ध कर देंगे, यानी कि मान लो कैल्शियम है, ठीक है, एक तत्व की अधिकता ये बहुत अधिक हो जाएगा तो मान लो कि मैग्नीशियम या किसी को भी जो है आने नहीं देगा, इसके अधिग्रहण को यानी इसके उपयोग को ये प्लांट ले ही नहीं पाएगा। क्लियर है, तो ये याद रखना। चलो देखते हैं कैसे। तो हम लोग बात करते हैं, एग्जाम्पल दिया एनसीईआरटी माता ने मैग्नीज का। मैग्नीज का अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से आप जो है एफ ई यानी आयरन और यहाँ पे मैग्नीज जो है यहाँ पे इसका अंतर्ग्रहण नहीं होगा, इनके बीच में प्रतियोगिता होगी। और यहाँ पे जो है मैग्नीशियम है ये एंजाइम के साथ जोड़ने के लिए क्या करेगा, प्रतिक्रिया करेगा। सूट एपेक्स में कैल्शियम का स्थानांतरण बाधित हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैग्नीज बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो ये कैल्शियम को आने नहीं देगा। क्लियर है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट, तो यहाँ पे मैग्नीज बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो इसकी वजह से क्या होगा, ब्राउन स्पॉट, भूरे कलर के धब्बे बनने लगेंगे। Brown spot surrounded by chlorotic vein, जो क्लोरेटिक वेन्स होंगी उसके आसपास जो है ब्राउन धब्बे बनने लगेंगे, यानी भूरे धब्बे बनने लगेंगे जो आपने जो है पत्तियों पे देखे होंगे। इसके बाद जो है लक्षण प्रतीत होता है वास्तव में लोहा, मैग्नीज और कैल्शियम की कमी से ये जो है वास्तविक लक्षण यहाँ से प्रतीत होने लगते हैं। क्लियर है यहाँ तक के? चलो, तो एक चीज़ के बढ़ने की वजह से इतनी सारी चीज़ें, इतनी सारी प्रॉब्लम हो गई। क्लियर है। चलो, तो किसी चीज़ का बढ़ना भी अच्छी बात नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं खाना खाओ खाना खाओ, बहुत ज़्यादा खाना खाओ तो हालत बनेगी, तो बहुत ज़्यादा खाना खाने से हालत नहीं बनती है। चलो आगे देखते हैं, Mechanism of absorption of element, तत्वों के अवशोषण की क्रियाविधि। ये तो पढ़ चुके हम लोग। देखो आयनों की गति जो होंगी तो उसको अभिवाह कहेंगे, फ्लक्स कहेंगे। कोशिका के अंदर की तरफ गति होंगी तो उसको इन्फ्लक्स कहेंगे, यानी अंतर्वाह। बाहर की तरफ गति होंगी तो उसको कहेंगे बहिर्वाह, यानी कि इफ्लक्स। क्लियर है। चलो तो हम लोग बात करते हैं फेज फर्स्ट, फेज सेकंड। ठीक है, फेज फर्स्ट की बात करते हैं, पेसिव प्रोसेस यानी निष्क्रिय प्रक्रिया के द्वारा, ये फेज फर्स्ट में निष्क्रिय प्रोसेस होंगी, यानी कि पेसिव प्रोसेस जहाँ पे एनर्जी नहीं लगेगी। ये आयन चैनलों द्वारा होंगी, कोशिका झिल्ली में प्रोटीन और चयनात्मक चयनात्मक छिद्रों के द्वारा ये कार्य होगा। ठीक है, ये याद रखना। और ये एपोप्लास्ट के द्वारा होता है, तीव्र गति से आयन जो है अंतर्वहन करते हैं, यानी अंदर जाते हैं। एपोप्लास्ट हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ लिया है, तो आपने पढ़ा है तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, और आपने नहीं पढ़ा है तो आप वहाँ जाके डिटेल में पढ़ सकते हैं कि एपोप्लास्ट कहाँ होता है। आपको मैं बता दूँ, मैंने बताया था ये सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल के बीच में होता है। ठीक है, और वहाँ से फिर जो है ये कैस्पेरियन स्ट्रिप इसको आगे जाने नहीं देती है, तो वो जो है इन, यहाँ पे इंडोडर्मिस में जो है से वो चले जाएगा, यानी कि प्लाज्मोडेस्मेटा के द्वारा वो चले जाएगा और बहुत फास्ट होता है। जबकि हम लोग बात करते हैं दूसरी अवस्था जो सक्रिय द्वारा होंगे, यानी एनर्जी लगेंगी, तो कैरियर मैकेनिज्म है ये, यानी कि वाहक प्रति वाहक मैकेनिज्म है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं सिम्प्लास्ट पाथवे के द्वारा होगा। आयन की गति यहाँ पे बहुत धीमी होगी और धीमी गति से जो है अंतर्वहन होगा, और आयनों के प्रवेश और निष्कासन में जो है उपापचय ऊर्जा लगेंगी, क्योंकि सक्रिय परिवहन हो रहा है ना, तो एनर्जी लगेंगी लगेंगी। क्लियर है यहाँ तक के? चलो ये डिटेल में आप लोग पढ़ लेना वो ट्रांसपोर्ट इन प्लांट वाले चैप्टर में, तो आपको समझ में आ जाएगा।
इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं विलयों का स्थानांतरण यानी ट्रांसलोकेशन ऑफ सॉल्यूट। तो चलो देखते हैं मिनरल साल्ट यानी खनिज खनिज लवण की बात करते हैं। तो यहाँ पे जो जाइलम है, जल की आरोही धारा, सो वन मिनट ये कॉल आ रहा है, तो देखो जाइलम की बात करते हैं तो यहाँ पे जल की आरोही धारा यानी असेंडिंग स्ट्रीम ऑफ वाटर, तो ये कैसे जाता है, वाष्पोत्सर्जन वाष्पोत्सर्जन खिंचाव के द्वारा ऊपर जाता है, यानी जाइलम से जो जल जाएगा आरोही धारा जो होंगी तो ये जो मिनरल्स जो है जाइलम के साथ चले जाएंगे, और कैसे जाएंगे, वाष्पोत्सर्जन खिंचाव के द्वारा। तो ये मैं ट्रांसपोर्ट इन प्लांट वाले चैप्टर में जो है ना बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ, तो वो चैप्टर पढ़ूंगे ना तो ये आपको ईजिली समझ में आएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो रेडियो समस्थानिक, ठीक है, यानी रेडियो आइसोटॉप का प्रयोग करके ये प्रमाणित हो गया है। क्लियर है। चलो इसके बाद हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पे इतनी बात और देख लेते हैं, मतलब इतना टॉपिक और देख लेते हैं। मृदा अनिवार्य तत्वों के भंडार के रूप में, ठीक है, soil as reservoir of essential element. देखो ये पेड़ है और ये पत्ती है, तो ये ज़मीन है और यहाँ पे ये जो मृदा है, सो वन मिनट ये कॉल आ रहा है तो एक मिनट ना, सो वन मिनट वन मिनट हम लोग इनको बोलते हैं बाद में कॉल करेंगे, और अब हम लोग जो है चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चलो तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि क्या हुआ, ये चट्टान है, ठीक है, चट्टान के टूटने एवं क्षरण से क्या होगा, ये जो है विलय आयनों का कार्बनिक लवण इसमें चले जाएगा, इसी को कहते हैं खनिज पोषण, ठीक है। इसका मतलब क्या बताया गया है, देखो खनिज जो होते हैं ना, चट्टान जो होती है वो जैसे टूटते जाती है, उनका क्षरण होते चले जाते हैं, तो ये सब जो मिनरल्स वगैरह वो कहाँ चले जाते हैं, मिट्टी में, मृदा में, ठीक है। ये विलयन विलय आयनों का अकार्बनिक लवण, ठीक है, तो इसी को हम लोग कहते हैं खनिज, क्योंकि एक चट्टान को क्या कहते हैं खनिज, और वहाँ पे जो न्यूट्रिशन होते हैं उसको हम लोग कहते हैं पोषण, इसीलिए इसको कहते हैं हम लोग खनिज पोषण। मिट्टी पोषण भी कह सकते थे, लेकिन जो मिट्टी में जो मिनरल्स आते हैं वो कहाँ से आते हैं, चट्टान से, इसलिए इसको कहते हैं खनिज पोषण, ठीक है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु और अन्य सूक्ष्म जीव का यहाँ पे जो है संरक्षण किया जाता है, यानी उनको बचाया जाता है। जल धारण के लिए ये जो है इम्पोर्टेंट है। जड़ों को ये जो है हवा उपलब्ध कराते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, मृदा अनिवार्य तत्वों के भंडार के रूप में, ठीक है। तो मृदा क्या क्या कर सकती है, ये जड़ों को जो है हवा उपलब्ध कराती है, पौधों को आधार प्रदान करती है, मतलब बिना मिट्टी के तो पौधे खड़े ही नहीं हो सकते। खनिजों की कमी जब हो जाती है तो कृत्रिम उर्वरकों की अनिवार्यता यहाँ पे हो जाती है, मतलब कृत्रिम तरीके से हम लोगों को यहाँ पे उर्वरक डालने पड़ते हैं, और जिससे कि अगर खनिज की कमी हो गई तो फसलों की उत्पादकता में क्या हो जाती है, कमी आ जाती है, मतलब ये प्रभावित हो जाता है। क्लियर है यहाँ तक के।
चलो, तो इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं नाइट्रोजन उपापचय, ठीक है। नाइट्रोजन साइकिल इसमें हम लोग देखेंगे ये कैसे होता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको हम लोग देखेंगे अगली क्लास में। तो आज के लिए इतना ही। जल्दी से वीडियो को आप लोग लाइक कर दो, और क्लास आपके लिए यूज़फुल है या नहीं है, तो अगर है तो आपको यस टाइप कर देना है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है, क्योंकि जब हम दूसरों की हेल्प करते हैं तो ये नेचर हमारी हेल्प करता है। चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबा दो, ताकि ऐसे वैल्यूबल वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, ताकि कोई भी क्लास आपकी मिस ना हो। क्लियर है? तो बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, इसी तरह हंसते हुए मुस्कुराते हुए, लाइफ में आगे बढ़ते हुए और कुछ नया नया सीखते हुए। तो जब तक के लिए thank you, bye bye and go for success.